आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, PMT-06 जो है पोर्टल पर आ तो चुका है, लेकिन वो गलत है, कुछ जगह पर वो गलत है, ऐसा मेरा मानना है। आप भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर बताइएगा कि क्या वो आपके केस में भी गलत है या हमें ही ये गलत लग रहा है। अब हम देखते हैं कि क्या गलत है क्या सही है। PMT-06 में पेमेंट करने से पहले आपको अब थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने गलत पेमेंट कर दी तो वो आपकी पेमेंट ब्लॉक हो सकती है कुछ टाइम के लिए। तो जब भी आप पेमेंट करें तो पेमेंट कैसे करते हैं, हम सर्विसेज पर जाते हैं, सर्विसेज में जाने के बाद पेमेंट्स में जाते हैं और क्रिएट चालान करते हैं। जब हम यहाँ पर क्रिएट चालान करते हैं, अब यहाँ पर दो व्यक्ति हो गए, एक तो वो व्यक्ति हो गया जिसने QRMP scheme ले ली और एक हो गया नॉर्मल व्यक्ति। अब इन दोनों के लिए ही यहाँ पर ऑप्शन है। अगर कोई व्यक्ति अपनी DRC 03 की पेमेंट करना चाहता है या नॉर्मल पेमेंट करना चाहता है, QRMP scheme में नहीं है, तो वो जाएगा एनी अदर पेमेंट में। किसमें जाएगा? एनी अदर पेमेंट में, ठीक है ना, क्योंकि एनी अदर पेमेंट में जाने के बाद ही उसकी पेमेंट में अब जो है चालान के साथ साथ ये भी दिखाएगा उसने पेमेंट क्यों करी। तो यहां पर आपको जाना है एनी अदर पेमेंट में, किस व्यक्ति को, जो नॉर्मल स्कीम में है, जिसे नॉर्मल पेमेंट करनी है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति QRMP scheme में है और वो जनवरी की पेमेंट जो 25 फरवरी को पे करनी है, अगर वो पेमेंट करना चाहता है तो वो जाएगा monthly payment for quarterly return. तो जो लोग क्वार्टरली रिटर्न है, चाहे वो फिक्सम मेथड के हैं चाहे वो सेल्फ असेसमेंट मेथड के हैं। सर ये फिक्सम और सेल्फ असेसमेंट मेथड होता क्या है? भैया ये चीज हमने आपको अपनी दिसंबर मैगजीन में बता दी थी। अगर किसी ने अभी तक हमारी मैगजीन को सब्सक्राइब नहीं कराया है तो अभी भी आपके पास मौका है हमारी मैगजीन को सब्सक्राइब करा लेने का। फरवरी का एडिशन बहुत जल्दी आपको मिल जाएगा। फरवरी में बजट के बारे में सारी डिटेल में हमने चर्चा करी है, तो इस नंबर पर आप बात करके मैगजीन सब्सक्राइब करा सकते हैं। तो हमने वहां पर बताया था कि भाई QRMP में दो तरीके से पेमेंट होंगी, एक होगी फिक्सम मेथड से और एक ही सेल्फ असेसमेंट मेथड। तो यहां पर चाहे आपको फिक्सम जाना है चाहे सेल्फ असेसमेंट जाना है, दोनों ही केसेस में आप ऊपर वाले ऑप्शन को लेंगे। जैसे ही आप ऊपर वाले ऑप्शन को ले लेते हैं QRMP वाले को, तो यहां पर आपको दिखाता है चालान टाइप कि तुम्हारा चालान कैसा बनाऊं, फिक्सम मेथड से बनाऊं। फिक्सम मेथड में दो ऑप्शन होते थे, 35% और 100%, लेकिन अभी यहां पर पोर्टल पर सिर्फ 35% का ऑप्शन दिखा रहा है, जबकि अगर हम नोटिफिकेशन और सर्कुलर को कंबाइंड रीडिंग करते हैं तो ये इंटरप्रिटेशन निकलती थी कि अगर रिटर्न मंथली फाइल करी है तो 100% होगा, लेकिन पोर्टल ने आपको रिलैक्सेशन दिया है, गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन दिया है कि यहाँ पर अभी 100% नहीं दिखा रहा है, यहाँ पर सिर्फ 35% ही दिखा रहा है। अब यहाँ पर देखो किसके लिए आ रहा है ये ऑप्शन, सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए। तो अगर कोई व्यक्ति नॉर्मल स्कीम वाला है तो वो यहाँ पर ना जाए, यहाँ पर वही व्यक्ति आए जो QRMP scheme का है। और कौन से पीरियड की दिखा रहा है, जनवरी की। तो अब आप जब जनवरी की पेमेंट करोगे और आपने यहाँ पर सर ऊपर दो ऑप्शन क्यों आ रहे हैं, monthly payment for quarterly return और एनी अदर पेमेंट। यहाँ पर मैं आपको इस चीज को बताता हूँ कि हमने ऊपर सिलेक्ट करा है monthly payment for quarterly return, और इसके अंदर दो ऑप्शन है, एक हो गया 35% वाला चलान, ठीक है, एक हो गया चालान ऑन सेल्फ असेसमेंट बेसिस। तो पहले हम बात करते हैं 35% वाले चालान की। तो यहाँ पर हमने 35% सिलेक्ट कर लिया और हमने क्या कर दिया, इसे प्रोसीड। तो जैसे ही हमने प्रोसीड करा तो इसने हमसे कहा कि भैया तुमने जो टैक्स पेड करा है अक्टूबर से लेकर दिसंबर में बावन हजार चौबीस सौ चौबीस सौ करा है, जबकि ये गलत है। अक्टूबर से दिसंबर में हमने लगभग 1 लाख रुपए से ऊपर का टैक्स पे करा है, हमें उसका 35% जमा कराना था, ठीक है, या उसका 100% जमा कराना था, लेकिन ये पोर्टल यहाँ पर गलत कैलकुलेशन दिखा रहा है। इसने सिर्फ जो ये टैक्स उठाया है ये अक्टूबर दिसंबर का नहीं उठाया, इसने सिर्फ उठाया है दिसंबर का। तो भैया हमें क्या नुकसान, अब 35% है, हम तो चेंज कर नहीं सकते। अगर मैं अपनी, अगर मैं अपनी यहाँ पर लाइबिलिटी निकालूं तो मेरे को या तो मंथली रिटर्न जो हमारी दिसंबर की थी उसका 100% जमा करना था, ठीक है ना जी, उसका 100% जमा करना था। लेकिन यहां पर ये पोर्टल की गलती है कि जो 35% जो चालान क्रिएट कर रहा है ये किस पर कर रहा है, दिसंबर की लाइबिलिटी पे 35%, जिस वजह से मेरा टैक्स यहां पर कम निकल कर आ रहा है। अब एज ए यूजर मैं तो इसका मजा ले लूंगा, मैं तो इसकी पेमेंट कर दूंगा, अदरवाइज इसका एक्चुअल टैक्स मेरा अगर दिसंबर का निकल कर आता तो दिसंबर के हिसाब से या तो पोर्टल में से 100% टैक्स लेता, या अगर उसे 35% ही निकालना था, अगर उसे 35% ही निकालना था तो पूरे क्वार्टर का लेता, जबकि अक्टूबर नवंबर का इसने डेटा नहीं उठाया है। इससे हमारे को फायदा हो गया, हम इसे जनरेट कर देंगे और यहाँ पर 35% जमा कर देंगे। हमारे को फायदा हो गया क्योंकि हमने QRMP scheme ले ली और उसमें फिक्स सम मेथड में चले गए और 35% में सिस्टम ने ऑटो कैलकुलेट करके दिया मात्र 20,000 रुपए, जबकि हमारा टैक्स जो बनता है किसी भी मेथड से 50,000 रुपए से कम नहीं बनता। तो सर इसमें क्या करें, क्या अब हमें रिमेनिंग टैक्स पे करें? भैया देखो, एज पर लॉ तो ये कहता है कि अगर तुमने 35% जमा कर दिया तो तुम्हारे ऊपर हम कोई भी इंटरेस्ट कैलकुलेट नहीं करेंगे। लेकिन सेफर साइड भाई, जब तुम्हें पता ही है कि तुम्हारा 50,000 बनता है, अगर करना चाहो तो कर लो। सर क्या उसके लिए दूसरा चालान लेंगे? तो भैया यहां पर लिखा हुआ है आप चालान फॉर सेल्फ असेसमेंट बेसिस बना लीजिए, क्योंकि चालान फॉर सेल्फ असेसमेंट बेसिस भी QRMP का ही हिस्सा है, तो आप यहां से जाकर पेड कर दीजिए जो आपको सेल्फ असेसमेंट बेसिस पर जमा करना है। तो ये बात आपको समझनी है कि यहां पर सेल्फ असेसमेंट बेसिस पर भी जमा कर सकते हो और यहां पर आप फिक्स सम मेथड से भी जमा कर सकते हो। लेकिन अगर किसी व्यक्ति ने दिसंबर में कोई टैक्स ही पे नहीं करा, दिसंबर में कैश लेजर से कोई टैक्स पे नहीं करा, तो वो जब 35% से चालान जनरेट करने जाएगा उसका चालान जनरेट नहीं होगा, क्योंकि वहां पर कहेगा कि भाई तुम्हारी पिछले दिसंबर में कोई भी टैक्स पे नहीं हुआ है कैश लेजर से। तो अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जिसमें कुछ भी अमाउंट थ्री बी में पे नहीं करा है दिसंबर में, वो 35% से नहीं जाएगा। अगर उसे चालान पे करना होगा तो वो चालान ऑन सेल्फ असेसमेंट बेसिस में जाकर जमा कर सकता है, क्योंकि यहां पर देखो, यहां पर लिखा हुआ है as per law no interest shall be levied for the selected month if payment is made by twenty fifth. अगर आपने पेमेंट कर दी 25 तारीख से पहले तो हम कोई इंटरेस्ट नहीं लेंगे। तो यहाँ पर ये पोर्टल की गलती है, कंफ्यूजन है, गवर्नमेंट को इस पे क्लैरिफिकेशन देनी चाहिए, पोर्टल को इसे ठीक करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है मेरी लाइबिलिटी फिक्सम मेथड से भी अगर मैं जाता हूँ, 35% के मेथड से भी जाता हूँ, 50,000 बननी है, लेकिन यहाँ पर ये मेरे को सिर्फ 20,000 जमा करने के लिए कह रहा है। सर आप ऐसा क्यों कह रहे हो? मैंने कहा मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारा पैटर्न क्या होता है टैक्स का। हमारा हर महीने लगभग 50,000 रुपया कैश में जमा होता है, इस वजह से मुझे पता है कि ये पोर्टल गलत कर रहा है। तो यहाँ पर आप या तो इसका वेट कर लीजिए 25 तारीख से पहले, या तो ये डेटा को सही कर दे, या जो 35% दिखा रहा है ये जमा कर दे। अगर आप एनी अदर पेमेंट में जाते हो तो एनी अदर पेमेंट का मतलब क्या हो गया भैया, यहाँ पर इस बात को आपको समझना है, शुरू से इस बात को समझ लीजिएगा। जब आप सर्विसेज पर जाएंगे, सर्विसेज में जाने के बाद पेमेंट और क्रिएट चालान में जाएंगे, तो यहाँ पर ये आपको समझना है कि जो QRMP scheme वाले जा रहे हैं ये ऊपर के ऑप्शन में ही जाएं। एनी अदर पेमेंट सिर्फ उनके लिए है जिनकी मंथली जिनकी मंथली थ्री बी है, मंथली GSTR-1 है, या जिन्हें कोई DRC जीरो थ्री की पेमेंट करनी है, वो एनी अदर पेमेंट पे जाएंगे। Otherwise monthly payment for quarterly return पर ही आपको जाना है और इसमें इन दोनों ऑप्शन को आपको यूज करना है, 35% चालान और चालान ऑन सेल्फ असेसमेंट बेसिस। ठीक है ना जी, ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। अगर मुझे क्लियर हो गई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि हाँ सर ये हमें क्लियर हो गई। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अगर आप हमारा पैटर्न देखोगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ, चालान हिस्ट्री में जाकर हमने पिछले 3 महीनों में लगभग पचास पचास हजार रुपया टैक्स जमा कराए, लेकिन यहाँ पर जो पोर्टल है लेकिन यहाँ पर जो पोर्टल है, पोर्टल हमारे को गलत दिखा रहा है कि आपका 35% इतना बनता है। तो यहाँ पर यह बात आपको समझनी है कि कोई भी चीज करने से पहले कोई प्रोफेशनल सलाह ले लें, अदरवाइज आप गलती ना कर दें। जैसे ही मैंने यहाँ पर सर्च पे डाला, आप देखोगे कि हमने अक्टूबर का टैक्स जो नवंबर में जमा करा वो अठहत्तर हजार करा, नवंबर को जो दिसंबर में करा वो तिरपन हजार करा, और दिसंबर का जो जनवरी में करा वो भी हमने साठ हजार करा। तो अगर हम पैंतीस परसेंट लें, अगर हम 35% ले तो 35% होता है किस केस में, क्वार्टर के केस में। तो क्वार्टर के केस में हमारा 35% ज़्यादा बनता है। अगर हम मंथली का केस ले तो मंथली के केस में 100% होना चाहिए था, तो 100% भी हमारा 60,000 जमा होना था। तो पोर्टल की गलती की वजह से यहाँ पर 35% के चलान में हमारा टैक्स कम निकल कर आ रहा है। अब या तो सराफत हम दिखाएंगे कि सराफत हमें क्या दिखानी है कि भैया हम उतना टैक्स पे करें जो 35% निकल कर आ रहा है, या फिर हम एडिशनल अमाउंट को भी पे कर दें, क्यों, जो कि हमारी कैलकुलेशन से आ रहा है कि जिससे कि कल को कोई नोटिस वोटिस आने से हम बच जाए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ आई होगी। अगर वीडियो समझ आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। मैगजीन के लिए मैंने आपको बता ही दिया। हाँ जी, इस संडे हम G S T R nine nine का सेशन कर रहे हैं। उन्नीस बीस की नाइन नाइन सी खत्म नहीं हुई है। कई लोगों को लग रहा है कि ऑडिट खत्म हो गया बजट के आने के बाद, भैया वो 19-20 पर एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है ना। 19-20 की नाइन सी आपको भरनी पड़ेगी। 28 फरवरी इसकी लास्ट डेट है, तो इस सेशन को आप ज्वाइन कर लेना इन नंबर पर बात करने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.